आप देख रहे हैं MNS News, सच ज़रूरी है दर्शों को नमस्कार ये है MNS News नेट और को आप देख रहे है MNS News टीवी मैं हूँ आपके साथ पूजा तो आई ये देखते आज की कुछ खास कपरे PM ने किया दुनिया के सबसे लंबे प्लाटफॉं का घाटन कहा हर घर खुश्याली लाना लक्ष प्रधान मंत्र नरेंद्र मोधी करनाटन के दोरे पर है वहां रयुवार को उन्होंने भुबली धारवाड में कई विकास परिल्योजनाव को लोकारपन और शिलान्यास किया है इसके बाद PM मोधी ने पुनरविक सित होस्पेट रयल्वे स्टेशन राष्ट को समर्पित किया PM के इस कारेक्रम में एक किर्दी मान भी रचा गया है जहां भुबली रयल्वे स्टेशन पर दुनिया के सबसे लंबे प्लैटफॉर्म का भी उद्धाटन हुआ इस रयल्वे स्टेशन के प्लैटफॉर्म नमबर 8 की लंबाई 1507 मिटर है इसका नाम गिनीज बुक ओफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्श हो चुका है कारेक्रम में लोगों को संबधित करने हो पीम मोदी ने कहा कि करनाटक ने कनेक्टिविटी के मामले में आज एक और मिल के पधर को चुलिया है अब सिद्धर रुधा स्वामे जी स्टेशन हुबली बर दुनिया का सबसे बड़ा प्लैटफॉम है ये सिर्फ एक रेकॉर्डी नहीं ये उस सोच का विस्तार है जिसमें हम इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रात्मिक्ता देते हैं पहले राजनिदिक लाब हानी देखकर कि रेल रोड प्रोजेक्ट की घोशना होती थी हम पूरे देश के लिए प्रधान मिंत्री गदिशिक्तर नैशनल मास्टर प्लान लेकरा है जहां भी देश में जरूरत हो वहां तेज गदि से इस्ट्रक्चर बन सके अपने संबोधन में पीम ने कहा कि करनाटक के प्रत्यक वेक्ति का जीवन खुशाल हो यहां के युवाव को रोजगार के अउसर मिले यहां की बहन मेडिया और सशक्त हो इसी दिशा में हम मिलकर काम कर रहे हैं बीजीपे के डबल इंजेन की सरकार पूरे राजय में पूर्ण विकास के लिए इमानदारी से प्रयास कर रहे है आज धरवाड की इस धारा पर विकास के एक नई धारा निकल रही है विकास की ये धारा हुबली धरवाड के साथ ही पूरे करनाटक को सीचने का काम करेगी धरवाड के ओल एक gateway ही नहीं रहा बलकि ये करनाटक और भारत की जिवनतता एक प्रतिपिम्ब बन गया है इसे करनाटक की सांस्कुरूतिक राजदानी के रूप में जाना जाता है प्रतिपिम ने कहा कि धरवाड में आयाटी का नया कैंपस करनाटक में विखास यात्रा में नया अध्याय लिखा रहा है जितने जादा उत्तम इस्टिट होगे उतने ही जादा लोग अच्छी शिक्ष्या तक पहुच पाएगे यही कारण है कि बीति नव वर्षों में भारत में अच्छे एजुकेशन इस्टिटूट की सक्ष्या लगातर बढ़ रही है चोरी के मोबाइल के साथ जारखंट के तिन गिरफतार चोरी के 31 मोबाइल के साथ सिविल नाइन पुलिस ने जारखंट के एक नावालिक समय तिन लोगों को गिरफतार कर लिया है नावालिक और यूग जारखंट से आकर चंपा में किराय का मकान लेकर रहते थे चंपा से वेटरेंग से शहर आते थे तिन बाजारों में भीड का फायता उठा कर मोबाइल पार करते थे यूगों के कबजे से जब तो मोबाइल की जानकरी जुटाई जा रही है एस विसंतुष कुमार देशी है निर्देश पर सिविल लाइन थाने के जवान गनेश्चोक के पास फेरी वालों की जानकरी जुटा रहे है इसी दोरन एक यूग ते खरीददारी करने आए एक वेक्ति का मोबाइल निकाल रहा था इसी वेल लाइन थाने में पदेश्य आरक्षक विकास यादों ने इसे देख लिया ततकाल मोबाइल को वापस कराने के बाद जवान यूग को थाने लिया है या पुश्टाश में यूग ने अपना नाम शेक मुल्क राज निवासी मोती जहर तेल ज़री जिला साहिब गंज जारखन बताया कड़ाई करने पर उसने अपने साथी शेक बादन निवासी मोती जहर तेल ज़री जिला साहिब गंज जारखन वो एक नावाली के साथ चमपा में किराय का मकार लेकर रह रहे है बताया तीनो ट्रेंस से आकर शहर के बाजारों में महिगे मुबैल पार करते थे चोरी की घटना को अन्जाम देकर 3 चंपा लोट जाते उनके कभजे से 31 मुबैल जट के गया है चोरी के मुबैल के साथी पकड़े गई योकर ने बताया कि बाजार में मोबाल पार करते ही उसे दूसरे साथी को थमा देते थे इसी तरह एक दूसरे को मोबाल देकर वहा से गायब हो जाते थे चोरी के मोबाल का 3-4 खंड के साहिब गजबे नाकर खपाते थे पुलिस मोबैल के EMI नमबर के आधार उसके माली क्योंकि फहचार करने में जूती है मुखिया के घर अपराधिक घटना की साजिश रष्टे तीन गिरफतार हतियार बरामत बिहार के सिवान में पुलिस ने तीन आरोपियों को अपराधिक घटना की साजिश रष्टे गिरफतार किया है अपराधिक के पास से हतियार और गोली बरामत की गए पुश्टाच में पता चला कि वह बराबर अपराधिक घटना को अंजाम दे रहा था फिलान मुख्या के घर में साजिश रची जा रही थी छाबामारी के दोरान मुख्या के घर से निकल कर तीन वेक्ति भागने लगे जिसे पुलिस ने खटेर कर पकड़ लिया तलाशी लेने पर तीनों के पास से हतियार और गोली बरामत की है अपरादी ने बताया कि मुख्या पती विश्व कर्मा बिंद के साथ मिल कर हम लोगों ने जिले के विबिनने जगहों पर पूर्व वक कई अपरादी घटनाओं को अंजाम दे चुके है इनके घर पर हम लोग का हमेशा आना जाना रहता है आज भी हम लोग किसी लूट की घटना को अंजाम देने के लिए यहां आये थे एक अपरादी गोली से है घायल पकड़े गए अपरादी अंगत मिश्रा ने बताया कि 10-12 दिन पूर्व गोपालपूर रोट में बाइक लूटने के क्रम में अपने साथी अजित कुमार के द्वारा पायर के गए एक गोली मुझे लग गए थी जिसमें मैं जख्मी हो गया गिरफतारी अपरादी की पहचान विक्रमजित गुपता और्फ गिजना सराई आरोपी थाना शेतर अंगत मिश्रा हर्दिया गाव थाना पचरूखी और अजित कुमार और्फ अमरपिता स्वर्गिय जैप्रकाश बरवली थाना आदर के रूप में हुई है सीवान एस पिशेलश कुमार सिन्हा ने बताया कि अपरादी के पास से 9 mm का देसी पिश्टल एक 2.5 mm का देसी पिश्टल और 315 बोर का देसी कठा एक 9 mm का जिंदा गोली 3 और 7.65 mm का जिंदा गोली और 315 बोर का जिंदा गोली एक बरामत हुआ है आपको बताते हैं कि पकड़े गई विक्रम जित गुपता एव अंगर मिश्रा पर पहले सी कई मामले दर्च है अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं मोबाइल अप पर देखने क्लेए प्लेस्टोर से MNS News TV आपस डाउनलोड करें इंस्टा, लिंक, ट्विटर, हाई, कूट, फेस्बुक और कई सोचल मिडिया के प्लेटकॉम पर हमारे चैनल उप्लब्द है आप इसे यूटूब पर भी देख सकते हैं आप हमारे चैनल को लाइप भी देख सकते हैं www.mnsnews.com पर फिलाल उत्तों चलाए दर्शों को ब्रेक का ब्रेक से लटने का पर देखे गादेश और दुनिया की तमाम कबरे बने रहे हैं MNS News पर नमस्कार ये है MNS News नेटबर और आप देख रहे हैं MNS News